Welcome to Leh. भाई फाइनली हम लोग nainital से लेह पहुंच गए। अदरवाइज हम लोग ladakh में एंट्री नहीं कर सकते क्योंकि हमारा जो RT-PCR था ना वो हमारा एक्सपायर हो गया था। तो अब जाके हमारा रैपिड टेस्ट हुआ है। हम पहुंचे हैं आपका मैग्नेटिक हिल। तो चंडीगढ़ में हमने कहते हैं अपना RT-PCR test कराया था ना, हम 10K से ऊपर हैं बॉस।
कितने सब्सक्राइबर है? रोहित पहाड़ी ट्रैवल, वाह बढ़िया है।
भाई इतना ठंडा पानी है ना, पाँव जम गए हैं और उधर टेंट में धोने तक के लिए पानी नहीं है। अब निकलने की तैयारी हो गई, नाश्ता वास्ता पूरा हो गया। पहले निकलने से पहले अपने जो नी गार्ड्स हैं उनको लगा लेते हैं, क्योंकि यार बाइक का कोई पता नहीं है, कहीं पर भी अगर स्लिप हो गई ना अगर, तो आपको अपने नी गार्ड आपके पास होने चाहिए। एल्बो गार्ड तो मैं नहीं पहनता हूँ because riding jacket है, उसमें बाय डिफॉल्ट एल्बो गार्ड, ये जो लाइट वाला स्टील इसमें लगा हुआ है ना, ये आपके पैरों को प्रोटेक्ट करता था कि बाइक राइड करते टाइम अगर आप कभी गिर भी गए, स्लिप हो गए, तो ये उसमें रगड़ जाएगा और आपके घुटने ठीक ठाक रहेंगे। तो चलो अभी सामान पैक करते हैं बाइक में। तो यार धूल मिट्टी में की गाड़ी ऐसी धूल मिट्टी रास्ते में जाती है ना, तो आपकी चेन में धूल जम जाती है, फिर जब खिंचाव पड़ता है तो वो चेन टूट जाती है। तो उसके लिए आपको एक चेन लुब्रिकेंट अपने साथ हमेशा कैरी करना चाहिए। अभी मेरी गाड़ी चल गई है, कम से कम 1300 किलोमीटर चल चुकी है, तो एक बार इसका लुब्रिकेंट कर लेते हैं चेन का। वो अंकल जी का कैंप था और अंकल जी हमारा सामान पैक करने में पूरी पूरी हेल्प कर रहे हैं।
जिगमे नमजाल, जिगमेत नमजाल, नमजाल जी।
पूरा नाम जिखमित नमजल। तो जिखमित नमजल जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने हमको रहने के लिए इतनी बढ़िया वाली व्यवस्था दी और खाना एकदम लाजवाब, बाकी तो हमने बनाया है। चलो सामान पूरा पैक हो गया, निकलते हैं लेह के लिए, छोड़ते हैं भाई साहब का लोकेशन, ठीक है। चलो अपना पूरा सेटअप हो गया है बाइक का। सबसे टफ काम जो होता है, लगेज बैग से लेके टेंट से लेके स्लीपिंग बैग से लेके योगा मैट से लेके अपने कपड़े, खाने, बर्तन सब सेट कर लिया है। तो अब इस जगह को बाय बाय बोलते हैं। आप मेरे होठ देख रहे होगे कितने बुरी तरह फट गए, बोला भी नहीं जा रहा है। बहुत बड़ी गलती कर दी वैसलीन ना लेके। मेरे को लगता नहीं वैसलीन यहाँ पे काम करेगी, बट आगे लेह की मार्केट है, वहाँ से ले लेंगे, देख लेंगे क्या होता है। फिलहाल चलते हैं बाइक पे, ठीक है, और फिर मिलते हैं गोप्रो के साथ। तो भाई लोग चलो अभी रूमस्ते को बाय बाय कहने का टाइम आ गया, ठीक है। तो ये है वो लोकेशन जहाँ पर हम रुके हुए थे। तो चलो अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। जय माता दी, भोलेनाथ सबके साथ, हर हर महादेव। ओके अंकल जी बाय बाय, फिर आएंगे अगले साल, फिर रुकेंगे आपके रूमस्ते में।
चलो ब्रो। ऑलराइट, तो यार फिर से स्वागत है आपका मोटो ब्लॉगिंग मोड में। तो अभी क्या है, रमस्ते को बाय बाय कहने का समय आ गया है और हम निकलते हैं रमस्ते से आगे को। और अपने साथ का बंदा जो सीलू था ना, उसकी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी, कल रात भर उसने वॉमिट किया, खाना नहीं खाया। तो पास में ही किसी ने बताया था कि आर्मी हॉस्पिटल में अगर सुविधा मिलेगी ना तो वहाँ पर आपको फर्स्ट एड मिल जाएगा। तो सामने आर्मी का बेस कैंप अगर हो पाया तो अपने भाई को यहाँ पर इलाज मिल पाएगा। सामने अपने भाई लोग गए नीचे, भाई लोग क्या हुआ, हुआ नहीं हुआ? तो भाई लोग रिटर्न आ रहे हैं वहाँ से। तो अभी ladakh पहुँच के बंदे को एक बार दिखा लेंगे, किसी केमिस्ट को दिखा लेंगे, दवाई ववाई ले लेंगे। यहाँ तो रास्ते में कुछ मिलने वाला है नहीं। रूमस्ते से निकलते हैं ladakh के लिए। सामने देखो आ गया है बाजार वाला माहौल और हल्का फुल्का छोटी मोटी दुकानें यहाँ पे। तो अपने को यहाँ पे ना वैसलीन मिल जाएगा यार, और वैसलीन मिल जाएगा तो यार अपने जो होठ फट रहे हैं ना उसमें थोड़ा काम बन जाएगा। सामने दुकान है, जाके देख लेते हैं, वैसलीन अगर मिलता है तो बढ़िया है।
नमस्ते की मार्केट में और इधर एक शॉप दिखाई दी अपने को, तो हो सकता है यहाँ पे अपने को वैसलीन मिल जाए, क्योंकि ना होठ एकदम से फट से गए हमारे। और ये जो आपको एरिया दिखाई दे रहा है यह आपका रूमस्ते का। तो कम से कम ladakh रेंज में पिछले 200 से 250 किलोमीटर का पहली बार अपने को इतनी हरियाली देखने को मिली है। सामने देखो आप, वैसलीन तो मिल गई है, लेकिन
गई ना। अब देख लो अपने होठों को कितने बुरे तरीके से फट गए हैं यार। मतलब ये समझ लो आपकी होठ तो होठ, थोड़ा दाढ़ी ने बचा लिया, वरना लौंडो के तो मुंह भी फट गए। यहाँ दाढ़ी ने थोड़ा बचा के रखा हुआ है, लिप केयर लगा लिया है। बाकी निकलते हैं आगे को।
तो भाई लोग चलो वैसलीन लगाने के बाद ना अब हम निकलते हैं आगे को, और यहाँ का नज़ारा आप देख लो। तो भाई और इधर आप देखो सामने यार भाई गेहूं और धान के खेत लगे हैं। भाई ladakh में जहाँ पिछले 2 दिन पहले तक ना अपने को एक पेड़ नहीं दिखा दे रहा था, अपने को एक घास नहीं दिखाई दे रही थी, और यहाँ पर अपने को गेहूं और धान के खेत। उधर देखो आप पीली सरसों भी लगी है। तो भाई ladakh में भी अपना खेती होनी शुरू हो गई है। इधर आप देखो एक साइड आप देखो रेतों के पहाड़ और एक साइड आप देखो हरे भरे खेत। तो भाई ये अपने में थोड़ा सा एक आश्चर्यजनक है कि एक साइड हरियाली है और एक साइड उधर देखो आप सूखे हुए पहाड़। तो ये ladakh ride 2021 है दोस्तों, और ये मेरी पहली ladakh की यात्रा है। तो बहुत सारी गलतियां मुझसे होंगी तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूं। तो भाई welcome to the village of आपका गया। अब सामने देखो यार, आप सामने देखो भाई, अभी ये तो छोटी छोटी वाटर क्रॉसिंग है। और इधर घर देखो यार, आप इधर सामने घर देखो, मिट्टी के पत्थर, मतलब पत्थर टाइप के, ना लेंटर है ना कोई ऐसे दीवार पे चिनाई है। और ये सामने वाइट वाला आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, बट ये कुछ यहाँ के तिब्बती लोगों का कोई टेम्पल है या क्या है, ये तो मैं आपको पूछ कर ही बताऊंगा। और जगह जगह पर ये वाइट कलर के लगे हुए हैं यार। अब सच में मुझे पता नहीं इन्हें बोलते क्या हैं, बट मैं आगे जाके ना किसी से ज़रूर पूछूंगा कि इन्हें क्या बोलते हैं, क्योंकि मुझे पिछले 20 से 30 किलोमीटर पहले से ना इन्हें देखता हुआ आ रहा हूँ। उधर आप तो भाई एक और नया गाँव, welcome to the village of Lato, सामने आपके बोर्ड है लातो विलेज। और भाई यहाँ पे इतनी हरियाली है यार, सच में देख के दिल खुश हो गया, क्योंकि भाई ऑक्सीजन और पेड़ के लिए तरस गए थे हम लोग। और इधर देखो यार कितने बढ़िया वाले खेत हो रहे हैं भाई। और सामने देखो भाई, सामने भाई पिछले 2 दिन से ना जिस इंसान ने पेड़ नहीं देखे, जिस इंसान ने पानी नहीं देखा, जिस इंसान ने क्या कहते हैं हरियाली नहीं देखी, उसे अचानक से फूल मिल जाएंगे तो उसे कैसा लगेगा। तो भाई अपने सामने देखो एक बढ़िया सा खिलखिलाता हुआ फूल का पेड़, तो भाई एक फ़ोटोशूट तो बनता है।
भाई वैसे तो ladakh में यार अपने को पेड़ भी मिलना मुश्किल हो गया था। जहाँ 3 नाइट हमने रुकी हैं वहाँ पेड़ पौधे कुछ नहीं देखे हमने। लोग कह रहे थे कि ऑक्सीजन की दिक्कत हो रही, लेकिन अभी हम जैसे ही गया पहुँचे, अभी हमें लाटो विलेज में, लाटो विलेज पहुँचते ही अपने को गेहूं के खेत भी दिखने लग गए और इधर सूखे पहाड़ दिखने लग गए, आप देख सकते हो। और इधर क्या दिखता है, हरा भरा फूलों का पेड़। क्या बात है यार। तो एक फ़ोटो तो बनता था, एक वीडियो और एक अपडेट आपके लिए बनता था। तो अभी इतने सारे गांव क्रॉस करने के बाद, रुमस्ते के बाद लाटो, उसके बाद हम पहुँचे आपका मैग्नेटिक हिल। तो
मैग्नेटिक हिल के बारे में आपको पता होगा कि ladakh में उसका क्या महत्व है। पहले लोग बोलते थे कि मैग्नेटिक हिल वाला जो रास्ता है वो डायरेक्ट स्वर्ग की तरफ जाता है। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैंने गूगल पे पढ़ा है। उस क्या कहते हैं आपका मिस्ट्री हिल के पास में गाड़ियाँ ऊपर की तरफ को गुरुत्वाकर्षण की वजह से बहुत प्यार से खींची भी जाती हैं। आपको जो पहाड़ दिखाई दे रहे हैं ना, ये वही एरिया है।
पोस्ट उपसी, तो यहाँ पे हमें थोड़ा गाड़ी की एंट्री करानी है। हाँ मैम, हमने चंडीगढ़ से ना अपना RT-PCR test कराया था, तो एक बार रैपिड और होगा यहाँ पे? अच्छा, चंडीगढ़ में हमने कहते हैं अपना RT-PCR test कराया था ना, रोहित कुमार, यस सर, उत्तराखंड haldwani.
अब आप यहाँ रैपिड टेस्ट करना पड़ेगा ना।
अच्छा, रैपिड टेस्ट करना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, कोई दिक्कत नहीं, रैपिड टेस्ट करवा लेते हैं। तो रैपिड टेस्ट कहाँ होगा, यहीं पर होगा सर? ओके। अच्छा, RT-PCR की रिपोर्ट मतलब सिर्फ ओनली 72 घंटे के लिए बस, उसके बाद नहीं चलेगा?
RT-PCR 96 आवर का था ना।
हाँ, 90 से, अच्छा हमारा 90 से ज़्यादा हो गया शायद। अच्छा ये क्या है? अच्छा
सब हाथ नीचे रखो ना, कुछ नहीं होगा, ये खुला रखो। ये नाक में बाल है नहीं, उसकी वजह से आपको थोड़ा दिक्कत होगा। ये
आपको क्या होगा, आंखों सांस तो आ गया अब तो।
थोड़ा थोड़ा नाक में बाल है ना, बाल की वजह से आपको।
ओह गॉड, बाप रे बाप। भी हैं आपका कहाँ पर चेक पोस्ट उपसी के पास में। उपसी के पास में क्या है आपका जो रैपिड टेस्ट का जो हमने रिपोर्ट करवाया था वो ओनली 93 या 96 आवर्स तक था, लेकिन हम लोग 2 दिन मनाली रुक गए थे बारिश की वजह से, और एक दिन हम लोग सरचू में रुके। वहाँ पर थोड़ा सा हमको हाई एल्टीट्यूड में हमको एक बार टेस्ट करना था कैसे होता है वहाँ पर रहना। लोग कहते हैं वहाँ पर दिक्कत होती है, तो बट रुक गए थे, सरदर्द हो गया था। लेकिन अभी क्या है, हमारा जो 96 आवर से टाइम ऊपर हो गया था, तो हमारी RT-PCR की जो रिपोर्ट है ना वो यहाँ पर वर्किंग नहीं कर रही थी, इसलिए हमने यहाँ पे अभी रैपिड टेस्ट कराया है और रैपिड टेस्ट आया हमारा नेगेटिव, रोहित कुमार एंड भूपेंद्र, तो हम दोनों का नेगेटिव रिपोर्ट है, तो हम जाएंगे ladakh. चलो बैठ। ओके सर जी, धन्यवाद, जय हिंद।
रैपिड टेस्ट कराने के बाद ना हम लोग निकल रहे हैं लेह की तरफ को, और लेह की तरफ को निकलते टाइम ना आगे जो नज़ारे हैं ना, नदी और हरे भरे पहाड़, क्या गजब के। और यहाँ से लेह का जो सफ़र है वो कम से कम 30 से 35 किलोमीटर और होने वाला है। तो सामने एक ब्रिज आ गया है और इस ब्रिज का नाम है उपसी ब्रिज। तो उपसी पीछे उपसी चेक पोस्ट में हमने अपना कोरोना टेस्ट कराया है और भाई अपनी रिपोर्ट नेगेटिव आई, इसके लिए हम लोग को ladakh में एंट्री मिल रही है। अदरवाइज़ हम लोग ladakh में एंट्री नहीं कर सकते क्योंकि हमारा जो RT-PCR था ना वो हमारा एक्सपायर हो गया था। तो अब जाके हमारा रैपिड टेस्ट हुआ है तब जाके हमको ladakh में एंट्री मिलेगी, वरना ladakh में एंट्री नहीं मिलेगी। सामने बोर्ड लगा है और यहाँ से लेह के लिए हमको लेना है लेफ्ट, ठीक है। अगर हमको क्या कहते हैं स्पीति वाले रास्ते पे जाना है तो उसके लिए हम अलग रूट ले सकते हैं, लेकिन हमको लेह निकलना, लेह यहाँ से और आपका 32 किलोमीटर है, ठीक है। तो चलो लेह की तरफ निकलते हैं।
ये कौन सा गांव है? ये कौन सी जगह है?
ये कौन सी जगह है? हाँ
हाँ ठीक से, ये कौन सी जगह है अंदर? ये कौन सी जगह है अंदर?
अंदर।
हाँ ये क्या है? ये होटल है या ऐसी गांव है?
होटल इधर, मोनेस्ट्री।
और ये क्या है? इनको क्या बोलते हैं जो ये खड़े हैं?
कौन सा?
ये जो लगे हुए इनको क्या बोलते हैं?
इनको क्या बोलते हैं जो वाइट वाइट?
तो ये सफ़ेद सफ़ेद सब।
हाँ ये
हाँ सब है, सब है, सब कुछ।
तो बोलते मतलब छोड़तन जैसा।
छोटा छोड़तन, मतलब ये कोई मंदिर हुआ?
छोड़तन। हाँ हाँ
मतलब ये मंदिर किसका हुआ? तिब्बती लोगों का मंदिर।
हाँ,
छुरसन,
छोड़तन।
छोड़तन छोड़तन।
छुरतन बोलते हैं। तो फाइनली यार देखो ये इसको छुरतन बोलते हैं। हम काफ़ी देर से सोच रहे हैं।
ये जो सामने आपको दिखाई दे रहा है ना, पूरा तिब्बती टेम्पल है और पीछे इसके मॉनेस्ट्री है। और ये एरिया है आपका थिस्की का। ladakh से 30 किलोमीटर पहले ये एरिया वो सारा थिस्की की मॉनेस्ट्री है और ये आपका मेडिटेशन के लिए बहुत फेमस है। और ये सामने जो वाइट वाइट कलर के आपको दिखाई दे रहा है ना, इनको बोलते हैं छुरतन। अभी पीछे भाई ने बताया था कि इनको छुरतन बोलते हैं और ये तिब्बती टेम्पल है, ठीक है। तो चलो अभी निकलते हैं आगे को।
सर ये लोकेशन कौन सी होगी, कौन सी जगह है?
ये कौन सी जगह है? ये कौन सा जगह है?
ये नहीं है।
ये लेह है।
हाँ।
अच्छा ठीक है ठीक है।
लेह में हमारी एंट्री हो गई है और ये है आपका लेह बाज़ार। तो फाइनली हम लोग इस राइड में ladakh पहुंच गए हैं। तो अभी ये है लेह शहर, ठीक है। और यहाँ से हम सबसे पहले ढूंढेंगे अपने साथ के राइडर को, जिनके साथ हम ये राइड कर रहे थे, घुमक्कड़ इंडियंस को। इधर ही कहीं उनकी बाइक खड़ी होंगी तो उनको भी हम देख लेंगे। तो भाई फाइनली सामने आप देखो लेह का बड़ा सा गेट हमारा welcome कर रहा है। Welcome to Leh. भाई फाइनली हम लोग nainital से लेह पहुंच गए और सामने का नज़ारा सच में यार ज़बरदस्त है भाई। तो फाइनली हमारी एंट्री हो गई है लेह बाज़ार के अंदर। तो ये देखो भाई, ये है लेह का बाज़ार और तिब्बती फ्लैग के साथ हमारा सुनहरा सा स्वागत।
तो भाई लोग अभी हमारा काम सबसे पहले एक नई सिम लेना और फटाफट से जाके एक होटल ढूंढना अपने लिए, क्योंकि आज हम लोग लेह में स्टे करने वाले हैं। ठीक है, तो चलो।
यहाँ पे मेरा सिम काम नहीं कर रहा है।
वो नहीं करते फोन।
हाँ,
एक जहाँ गाड़ी जा रहे हैं ना, हाँ, उससे थोड़ा सा आगे जाके राइट साइड में एक STD होगा,
उधर सामने गाड़ी जा रहा है जो, हाँ राइट साइड में STD होगा, ठीक है।
वो सिम देता है, अगर उधर मिल जाए तो ठीक है,
वहाँ पर टेम्प्रेरी सिम मिलता है, सिम परमानेंट मिलता है, वो हम अपने जाके भी अपने वहाँ जाके यूज़ कर सकते हैं।
परमानेंट। वो खाली J&K में ही चलेगा, वो आगे पीछे नहीं चलेगा।
J&K में चलेगा, जम्मू एंड कश्मीर, और यहाँ leh ladakh. अभी हम हैं आपका लेह की मार्केट में, और लेह की मार्केट में सबसे पहला काम तो टॉफ़ी खाने का है, क्योंकि अब बहुत देर से ना मुंह में कुछ गया नहीं, तो पहले टॉफ़ी भी खा लेते हैं, उसके बाद बताते हैं आपको आगे की कहानी। तो ये है हम लेह की मार्केट में, और लेह की मार्केट में आने के बाद अपना ना सिम काम नहीं कर रहा है बिल्कुल भी, क्योंकि हमें उत्तराखंड से और यहाँ पर बोलते हैं जम्मू एंड कश्मीर रीजन में आपका सिम काम नहीं करेगा। तो सामने एयरटेल 4G आपको दिखाई दे रहा होगा लिखा हुआ, उधर से एक सिम परचेस करनी है और सिम का चार्ज हमको पड़ रहा है 500 रुपीज़। तो 500 रुपीज़ का वो सिम होगा, तब जाके वो सिम हमारा यहाँ वर्क करेगा, नेटवर्क आएगा, उसके बाद जाके हम अपने घर में अपडेट दे सकते हैं कि हम लोग कहाँ हैं। तो अभी हम जहाँ खड़े हैं ये बाज़ार आपका लेह का बाज़ार।
वही हो तो ये तो 1000 रुपये ही बस,
थोड़ा सस्ता बताओ यार, पीछे 700 में तो हम एक छोड़ के आए हैं।
रुपये तो लगी हुई पहले से कम बता रहे हैं, वरना मैं ऐसा भी कर सकता कि 1200 बोल सकता था, तो आप बोलते कि कम करो सॉरी उतना।
ज़रा थोड़ा तो देखो, नहीं I always, तो कितना होगा बताओ,
मतलब आप पूरे एरिया में देख लीजिए, ये ले टाउन में तो सारे रूम के प्राइस इतना ही है, 1000 1200 1000 1200, 900 लास्ट हो जाएगा सर, इससे ज़्यादा नहीं हो जाएगा।
तो कितना लगेगा बताओ मुझे। तो आपका होटल कहाँ पर है वैसे?
होटल यहीं पे ही है, मार्केट से 5 मिनट का रास्ता है बस, बाइक से 5 मिनट का रास्ता है।
बाइक से पैदल?
इस एरिया में अगर आप रूम ढूंढोगे तो सबसे सस्ते हमारी है। <laughs> सही कितने सब्सक्राइबर है?
हम 10K से ऊपर हैं बॉस।
Rohit Pahadi ट्रैवल, वाह बढ़िया है, ठीक है।
बस जिमी ले, चलो thank you, मिल गया तो अच्छी बात है।
हाँ
ओके, तो अभी हम कहाँ हैं? ये लेह का मेन बाज़ार है या लेह का मेन बाज़ार अलग है?
वो जो दिख रहा है आपको ये वाला, यहाँ पे गाड़ी नहीं जाती, सिर्फ लोग पैदल पैदल।
जैसे माल रोड ये होगा अंदर, गाड़ी नहीं जाएगी इसके अंदर से। तो भाई हम हैं अभी लेह के बाज़ार में और हमको मिले हमारे जिमी भाई लेह के अंदर, और इनका अपना होटल का बिजनेस है या चेन है जो भी समझ लो। तो ये बोल रहे हैं कि आज का स्टे इनके होटल में, देखते हैं अभी क्या होता है। पहले एक बार सिम ले लेते हैं, उसके बाद बाकी का आगे का क्या है सीन फिर देखते हैं।
काफ़ी होटल, अगर आप पसंद नहीं आए तो दूसरे होटल पे चले।
ओके,
हम लोगों को एक होटल मिला है मुस्कान विला नाम से आपका लेह के अंदर, और भाई साहब ने हमको ये होटल के लिए हमको वहाँ से यहाँ लेके आए हैं। चलो भाई welcome to Muskan villa. तो आज हम लोग का स्टे यहीं पर होने वाला है मुस्कान विला में। तो भाई चलो गाड़ी अंदर लगाते हैं और फटाफट से ना ये थकान दूर करते हैं और अपने रूम पे जाते हैं, सारा सामान फेंकते हैं और सारे गैजेट्स चार्ज करते हैं, उसके बाद मिलते हैं रूम के अंदर। तो फाइनली यार हमारी राइड आज की कंप्लीट हुई और हम पहुँच गए आपका लेह मार्केट। ठीक है चलो।
विला जहां आज रात हम लोग रुकने वाले हैं, मुस्कान विला। ये छोटा सा एक विला टाइप ही है, इसमें 3 या 4 रूम होंगे बढ़िया से। चलो पहले अपनी बाइक को पार्क करवा लेते हैं, उसके बाद फिर चलते हैं रूम की तरफ। आपको दिखाता हूँ रूम आज हम लेह में कहाँ रुकने वाले हैं।
सो फाइनली गाइस हम लोग पहुंच गए हैं लेह। और लेह पहुंचने के बाद सबसे पहला काम जो मैंने किया वो किया मैंने अपना नहाने के बाद सारे बालों में धूल मिट्टी घुस गई थी गंदी वाली, तो वो सारा साफ़ किया है। और लेह में हम लोग बाहर लेह मार्केट है और इधर हमने अपना रूम लिया है। और आज रूम लेने की वजह ये है, हम आज भी कैंपिंग कर सकते थे, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं थी। या मेरे होंठ थोड़े फट गए तो कभी कभी ना बोलने में तकलीफ होगी तो आप समझ लेना, ठीक है। हम लोग आज भी कैंपिंग कर सकते थे, बट उसके पीछे रीज़न ये है होटल लेने के पीछे कि अपने को ना अपना लैपटॉप चार्ज करना था और अपने सारे पावर बैंक चार्ज करने थे, अपने जितने भी गैजेट्स मैं अपने साथ लेके चल रहा हूँ वो चार्ज करने थे। इसलिए आज लेह में अपने को ये होटल लेना पड़ा। इधर अपने भूपेंद्र भाई बैठे, आप देख लो इस तरीके से ये काम चल रहा है। इधर सारे गैजेट 1 2 3 4 5 सब कुछ चार्ज हो रहा है बढ़िया तरीके से, क्योंकि कल सुबह हम यहाँ से निकलेंगे नुब्रा वैली के लिए, ladakh की तरफ आगे चलेंगे। तो अभी फ़िलहाल हूँ मैं रूम पर, बाहर का नज़ारा है यहाँ से कुछ ऐसा देखो आप, उधर बर्फ़ गिरी है पूरे पहाड़ों पे और इधर बाहर बहुत खूबसूरत से नज़ारे हैं सारे। ये है देखो बाहर का नज़ारा इस तरीके से, ठीक है। ये तो अभी चलते हैं लेह के मार्केट, लेह के मार्केट आपको दिखाता हूँ कि कैसी है, ठीक है, चलो।